हेलो बाइज मेरा ये जानियर बच्चो रदरफोर्ड एटमिक मॉडल के लेक्चर 1 में हमने देखा था कि रदरफोर्ड ने आर्फा पार्टिकल की स्केट्रिंग गॉल फोल पर करवाई थी और उसके बाद में उसने कुछ आधार पर उसने अपना एटमिक मॉडल दिया हमने में देखा था कि किस तरह से रदरफोर्ड है उसने एटमिक मास एंड न्यूपलेस की बीच में एक रिलेशनशिप दिया था और वहीं से न्यूपलेस की रिडियस की थी तो बच्चो रिलेशन क्या था उससे हम आगे प्रोसीड करते हैं यहां पर रिडियस आफ नूपलेस आर्थ इस काल दो आर नौथ ए रेस्टु दिप और वंपाई थी यह उसने एक रिलेशनशिप दिया था आर नौथ की जो वेल्यू थी मैंने आपको बताए थी के लिए 1.3 इंटो 10 दिश्टु दिप और माइस 13 सेंटीमिटर यूज में ले दे हैं नौ यहीं से हम करते हैं आखिर जो है कि एटम के रेडियस और नौथ लेश्टो बीच में क्या रिलेशन होता है वो देखते हैं तौन हम देखते हैं आर नौथ बाइस और आटम यह हम क्यालकुलेट करते हैं यानि इसकी वेल्यू क्या होती है यह मैं यहां पर हैस्ट्रेक लगा देता हूँ ताकि आपको पता से जाएंगे इंपलेट करने चले वजब आपने देखा यहां बार नुकलियस होता है उसके जो रेंज होती है वह क्या होती है 10 दि पार मायास थाइन की रेंज होती है आप् देखते हैं तो इन दोनों का रेशिव अता है 10 Advis to the power minus 5 इसका मत्लब में ऐसे का रहता हूं कि यहां पर जो Atom के comparison में निप्लेस है वो 10 echoes to the power minus 5 times टाइम स्मॉण रहता है या में ऐसे का रहता हूं आद निप्लेस है वो 10 does to the power 5 times smaller होता है Atom की रेडियस के comparison में कर लेते हैं तो वॉल्यूम क्या सब्सक्राइब करने हैं यहां वॉल्यूम ऑफ जो है नुपलियस उसका वॉल्यूम ऑफ एटम इन दोनों के पीच में में रिलेशंशिप करना है क्या होता है चले लिच्छो आपने देखा कि एटम कैसा होता है स्पेडल हुता है जैसा कि राधर वादैर ने बताएं वी खिर से फिर के फाम में रता है और नुपलियस भी क्या होता है एक ती पार आपने देखा कि हां पर जो एक बड़े स्पियर के अंदर फियएंट रहता है चले यहां पर दोनों की रेडियेट वोल्यूम का रेश्यो सब्सक्राइब करते हम यहां पर फोर बाइट कि इस यह ऑल गोला है यह नूप्लियर्स आप यहां जब आजाता है जो नुप्लेस का वोल्म काफी काफी काफ होता है एक जो है उसका वॉल्यूम वह काफी काफी जागा होता है कि अगर cricket ground है जिसमें अगर cricket की बोल है cricket की बोल है वह्यक्रिक्ष है तो ऐसे में cricket डाइड क्रिकेट का जो ग्राउंड होगा, जिसके रेडियस क्ना किक नूपलेस का साइड एकर इतना चोटा होता है यस शोटा होता है सब्सक्राइब तो यह अपने देखा था कि आलफा पार्टिकल स्केटरिंग के समय सब्सक्राइब तो इसका मतलब कहा गया था कि अंदर होता है और काफी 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 ज्यादा होती है तो बच्छों में यहां पर देंसिटी और न्युक्लेस के बारे बाद करूआ पाले उसे कैलकुलेट करें कि इतनी होती है कि तो के देंसिटी और न्युक्लेस के बारे अंदर करें कि अब सब्सक्राइब कर देंसिटी आपसे लोगों पता है कि व्ल्वाइब तो हम यहां है निखेंगे density is equal to mass divided by volume, volume किसका लेना, nucleus का लेना, mass किसका लेना, nucleus का लेना, yes, mass क्या होता है, लेकि ए तो mass number होता है, और अपने mall concept के अंदर पड़ा है, कि अगर a के atom का mass निकालना होता है, तो क्या होगा, mass number को amu से multiply कर देते हैं, यानि amu, amu इसका mass होगा, nucleus का mass, मैं ऐसा करता हूँ, तो कि atom का mass nucleus के mass के बराबर होता है, हम ऐसा करते हैं, कि atom का completely mass होता है, और nucleus के अंदर present होता है, तो रखें बैच्चों, यहाँ पर किसी भी atom का mass number होगा, वो a होगा, लेकिन उस atom का, जो actual mass होगा, तो क्या होगा, a multiply by amu, atomic mass unit, मैंने आप लोगो बताया था, एक को amu से multiply करेंगे, तो एक atom का mass आजाएगा, जैसा कि mall concept में आपने बढ़ाता, now divide by volume 4 by 3, pi, pi r2, हम answer ले सकते हैं बच्चों, रखते हैं यहाँ पर density, क्या होगी, यहाँ पर a multiply by amu, इसकी value होती है, 1.66 into 10 to the power minus 24, gram, यह value हो जाएगी बच्चों, divide by 4 by 3, pi, pi की value में, 122 upon 7, ok, multiply by r की value होती है, आपने देखा, nucleus के जो radius हो, atomic number के अंदार होता, r0 multiplied by a raised to the power 1 by 3, pi r3 आजाएगी बच्चों, हम इसको अगें सोब देरेंगे, यहाँ पर देखो, a multiply by 1.66 into 10 to the power minus 24, gram, divide by, आप देखते हो, 4 by 3, multiply by 22 upon 7, multiply by r0, r0, r0 की value आपने देखी थी, r0, capital r0 जो बताब 1.3 into 10 to the power minus 13 cm, तो 1.3 into 10 to the power minus 13 cm, यहाँ पर r0 की power 3 है, तो यहाँ पर 3 लिक्चों, multiply by, आपने देखा, यह तो 3 है, यहाँ पर a की power 1 by 3 है, 1 by 3 को 3 से multiply करेंगे, तो 1 आजाएगा, यहाँ एक पावर 1, a से आपका एक एक देखा, बत्चों, यहाँ पर अगें देंसिटी की निगाते हैं, देंसिटी इस क्या हो जाएगा, बत्ों, सोर करागिया, 1.66×10-24 ग्राम, यहाँ देखा, बत्चों लिक्कों, 22,7 x4 x 3 x 3 x 1.3 x 10 अजाएगा, जैसे ही हम इस वेल्यू को सोल करते है बच्छो वेल्यू आती है बच्छो यह आपकी डेंसिटी आती है इसका मतलब आपने देखा यहां पर वोटर की डेंसिटी कितने होती है इतने की डेंसिटी होती है तो बच्छो यहां पर काफे जयादा देंसिटी होती है इसकी और इसे से कोलाईड होकर के अलवा पारिकल हापी से रिप्लेट हो जाता है अपने हथ पर रिटर्न हो जाता है तो बच्चों यह तो थे यहां पर राज़र फॉर एक्ष्प्रिमेंट से रिलीटिट कुछ जो उसने डिस्कवरी कि थी उसमें यह और बताए था कि जब अल्भा पार्टिकल अपने पाथ से डेवेट हो रहे थे तो डेवेट होने वाले पार्टिकल एंटीता की बीच में ड झीवेटनी next point relationship between relationship between between angle of deviation angle of deviation theta and and number of number of alpha particle particles is that है यहां पर देख्दे हम आप आपक हमने निप्लेश है निप्लेश से कुछ अपने पाटिकल है और यहां अपने पाटिकल कि इस ताप से और उसने कहा था कि अपने यहां अपने पाटिकल कि इसके रिट कम हो जाती है तो बचल यह तो था खीटा और यह आपका निप्लेश और यह हैं आपके अपके आपके और इस अपन जाद होगी तो za तो n की value कम होगी, कैसा उसने बताए था, लेकिन relationship क्या था, वो बताए तो, यहाँ आपके, sin, जो है, n theta 2, n theta 2, divided by n theta 1, is equal to, kya होगो, sin, for theta 1 by 2, divided by sin, for theta 2 by 2, यह relationship दिया था, theta 2, n theta 2, alpha particle, theta 2, angle से, डेविट हो रहे थे, और n theta 1, particle, theta 1, angle से, डेविट हो रहे थे, कितना डेविट होंगे, यानि, जो, कितने particle, यहाँ पर, skating show करेंगे, डेविट होंगे अपने पास से, वो, इस formula से, हम calculate कर सकते हैं, एक question इसी की basis पर है, यहाँ पर वैसे में, n term लेंगे तो, n theta 2, इसको क्या है, number of alpha particle, particle, डेविट, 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 from theta 2, angle, and n theta 1, यह है, number of alpha particles, डेविट, from theta 1, angle, number of, number of alpha particles, deviate from, from theta 1, angle, angle, यह है, बेच्छो, नव, एक question इसके basis पर सुर करते हैं, 200 alpha particles, are, deviated from, 60 degree angle, in a result of alpha rays, scattering, experiment, how many alpha particles, will deviate from, 90 degree, in same condition, question है, question, 200 alpha particles, particles, are deviated, deviated from, 60 degree, in, rather for alpha particle, alpha particle, experiment, how many, how many, alpha particles, will deviate, from, angle, 90 degree, बच्चों यह आपका कॉश्चन है 200 अल्फा पार्टिकल डेविट हो रहे हैं वह सिस्टी डिग्री से इसका मतलब मैं का सब्सक्राइब तो क्या होगा तो आपको केल्गुरेट करने हैं तो रखे बच्चों यहां पर साइंग है यह वेल्फा तो फैटन का सब्सक्राइब यह तो फाइंड आउट करना है से यहांपर साइन खीटा वन बाइटू खीटा वन खीटा वन की वाइट इतनी है तो रखिए यहांपर साइन थीटा वेल्व हग ने की एक साइन खीटा वेल्वू हगे साइनलों खीनलों 350 भाहिट अब्ल 750 एक्सटा ही सब्सक्राइग लखना की आपका को बेहर दो साइन फॉर 30 डिवाइड बाइस आरे साइन फॉर 90 भाइट बाइस ना थोन साइन की वैली होती है 1 by 2, तो रखोंगे यहां पर 1 by 2 की पावर आपका 4, दिवाइड बाइ 1 by, साइन 4 काई की वैली होती है 1 by 2, 1 by 2 की पावर 4, सो आपकरोंगे 1 by 16 आएगा, यह 1 by 4 आएगा, यह आपका 4, 1 by 4, इसके वादा मैं एसर रखता हूँ, एड़ चीटा 2 is equal to 200, मंतिक्ता आएग, 1 by 4 is equal to 50, 50 यहां पर यह आपका यह आपका यहां आपका यहां पाटिकल है, वो क्या होगा, 90 दिवी के एंगल से देविट होने इस तरह से देविट होने वाले अलपाटिकल, एंड जो है, एंगल के वीचे में इसने relationship दिया था, इतना कुछ बताया रखवर्ड ने, लेकिन उसके भी कुछ-कुछ drawback है, तो जो है, कुछ-कुछ theories को explain करने में में नाकाम याब रहा है, तो क्या-क्या limitations है, रखवर्ड एक्स्प्रमेंट की, वो देखते हैं, अब रिलेज करेंगा energy, तो इसका मतलब क्या होगा, वो energy को रिलेज करते करते हैं, निप्लेस के पास में आता जाएगा, और फाइनली निप्लेस के अंदर गिर जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता, तो इसका explanation नहीं दिया उसमें, Now, second here, line spectrum, hydrogen के line spectrum के बारे में, इसके बारे में कुछ नहीं कहा था, उसने कहा था कि circular बात पर जो है electron fast speed से move करते हैं बस, यानि planetary system के according जो है, यहाँ पर एटम का arrangement होता है, ऐसा उसने कहा था, तो चलो बच्चो, यहाँ पर उसकी limitations भी देखे थे हैं, अज़ने कि नहीं आए गारे में, यहाँ आए अगा पर देखे लिए आखे लिमिटेशन लेमिटेशन का होती है उसको पाले हैं पर दोच्चोंग बच्चो रहते हैं, हम देते हैं यहां पर, first, according to Maxwell's electron या energy distribution का, तो मैं यहां पर लिखूरू हूं, या theory of electromagnetism, according to Maxwell's theory of electromagnetism, electromagnetism, magnetism, a charged particle, particle, release, release, its energy, its energy, in a circular path, in a circular path, circular path, यहां पर a moving charge particle में लगते हूं, moving charge particle, हमेशा, और अपने energy continuously क्या करता है, हैं और में लिखुरू करता है, और मुचलास में लिजा लगते हूं, तो, electron शूंस, electron शूंस, electron शूंस, should, continuously, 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 release its energy energy and should fall in nucleus should you fall in nucleus fall in nucleus nucleus में घिर जाना चलिए बच्छो continuous में अपनी energy घिल चाथ है जैसे मैं इसकी बाद कमा यह नुकलाइस रिवोल्ड करता है और अपनी energy को बहाल नीबालता है यहां पर यह इनर्जी को बहाल है अपनी energy करेड़ यहां पर एनर्जी बहाल रिलीज करेगा और रिलीज करेगा दो यह नुकलाइस के पास में आए गाए इस तरह से circular path बात पर यह रिमूब करता है तो क्यों नहीं होता है तो क्यों नहीं होता है इसका इसका एक्स्पेक्ट्रम के बारे में उसमें कुछ नहीं बताया था है प्षान के बारे में एम्ट थार्ट है इसकी अनल्डी और गिए एंट जो सब्सक्राइब बारे में कुछ नहीं बताया था तो मैं सेकेंड मारे में बत्चों क्या संद्लि मैं क्नॉंटेशन है कियुड नौट को नौट एक्सु में एक्स्प्लेंड यानु ग्यूट ऑग् गिव एक्सलेरेशन एबाउट एबाउट लाइन इस्पेक्ट्रम और है या लाइन सप्पेक्ट्रम के बार में कुछ नहीं बता सका, और next, last and final third point है, he could not, he could not explain about energy of electron, energy of electrons and and its arrangement, its arrangement, क्योंकि उसने बतायता कि यहां पर atom का जो arrangement है, planetary system के दर होता है, लेकिन उसकी energy क्या होती है, कि दूरी पर होता आएंगे, उसने कुछ भी ने बतायता, इस तरह से रज़रपोर्ट ने का पर अच्छा काम किया, जिसके basis पर आगए कई सारी theories को base मिला, अगले लेक्चर में हम कुछ fundamental definitions के बार में discuss करेंगे, थैंक्यू लेक्चर में करेंगे, यृत्र कि एृति досय क्ववरोर्ट